हम लोग पढ़ते हैं रेबीज़ वैक्सीन के बारे में। तो सबसे पहले ये पढ़ते हैं कि वैक्सीन की, कि कौन सी वैक्सीन रेबीज़ की रिकमेंडेड है। तो cell line derived non neural vaccine जो होती हैं वो रिकमेंडेड होती हैं, ठीक। अब इन वैक्सीन को हम लोग कैसे कैसे बना सकते हैं, तो उनको हम लोग purified chick embryo cell cell में बना सकते हैं, या प्यूरिफाइड वीरो सेल में बना सकते हैं, या ह्यूमन डिप्लॉयड सेल में बना सकते हैं। और जहाँ बनाते हैं उन्हीं के नाम पे इनका आधार, उन्हीं के आधार पर इनका नाम रखा जाता है। जैसे कि purified chick embryo cell vaccine, purified Vero cell vaccine और ह्यूमन डिप्लॉयड सेल वैक्सीन। ये कहाँ बनी है उनके आधार पर इनका नाम रखा गया है। कौन सी वैक्सीन प्रीफर्ड होती हैं, तो non neural vaccine are recommended, ठीक। अब रूट की बात करें तो रूट या तो इनको हम तो इंट्राडर्मल दे सकते हैं या तो इन, या तो इंट्रामस्कुलर दे सकते हैं। साइड की बात करें तो डेल्टॉइड पे दे सकते हैं, एंट्रोलेटरल एस्पेक्ट ऑफ थाई पे दे सकते हैं। और <clears throat> एक बात का ध्यान रखना कि कभी भी ग्लूटियल रीजन में रेबीज की वैक्सीन नहीं लगानी। कहाँ कहाँ लगानी है, डेल्टॉइड में और anterolateral aspect of thigh, but never in gluteal region, ठीक। अब बात करते हैं इसके वैक्सीन की। तो सबसे पहले डोज देखें, अगर इंट्राडर्मल लगा रहे हैं तो डोज पॉइंट वन एम एल होगी। अगर इंट्रामस्कुलर लगा रहे हैं तो फुल वॉयल आप उसकी फिलअप करेंगे इंजेक्शन में। फुल वॉयल कितनी भी हो सकती है इररेस्पेक्टिव ऑफ डोज, बट आप पूरा भरेंगे उसको, वॉयल को, ठीक। अच्छा, अब आते हैं शेड्यूल। शेड्यूल ये किसके लिए है, ऐसे इंडिविजुअल जिनको अभी अभी कुत्ते ने काटा है, मतलब schedule for post exposure prophylaxis, ठीक। और ऐसे इंडिविजुअल जिनको कुत्ते ने अभी काटा है बट इनके पहले कोई भी वैक्सीन रेबीज की नहीं लगी है, पहली बार इनको कुत्ते ने काट लिया, कोई वैक्सीन नहीं लगी है, तो क्या शेड्यूल होता है, तो ध्यान से देखें। हमारे पास दो वेज हैं देने के, या तो आईडी देंगे या तो आईएम देंगे। अगर आईडी देंगे तो हम दो साइड आईडी वैक्सीन लगाते हैं। दो साइड का मतलब है कि जब इंसान आपके सामने आएगा तो आप उसको एक ही बार में दो जगह पे इंजेक्शन लगाओगे, दो जगह पे, ठीक। दो site intradermal vaccine on zero दिन, मतलब जिस दिन पहली बार आया उस दिन, फिर तीन दिन बाद, और फिर उसके चार दिन बाद, मतलब सात दिन बाद। तो जीरो, थ्री और सेवेंथ डे पे आप उसके दो साइड, दो साइड का मतलब है कि अगर ये इंसान है तो इसके दो जगह पे इंजेक्शन लग रहा है, दो जगह पे, तो इसका टोटल कितने इंजेक्शन लगेंगे, दो इस दिन, दो इस दिन, दो इस दिन, टोटल छह वैक्सीन लगेंगे, ठीक। ये था इंट्राडर्मल। आज अब आ जाओ I am पे, इंट्रामस्कुलर। इसमें हम लोग चार ही डोज देते हैं। जैसे जैसे दर्द बढ़ेगा डोज कम होगा। आईडी में कोई दर्द नहीं होता तो इसलिए छह वैक्सीन लगा दी। आईएम में दर्द होता है तो चार लगाएंगे, ठीक। अब चार की भी दो तरीके हमारे पास होते हैं लगाने के, दो तरीके होते हैं लगाने के। कैसे कैसे, अगर वो इंसान हमसे कहे कि भैया हम ज़्यादा, हम चाहते नहीं कि ज़्यादा लंबा वैक्सीनेशन चले, हम चाहते हैं कि ये वैक्सीनेशन जो है वो हमको बार बार ना आना पड़े। तो हम बोलेंगे ठीक है, अगर तुम ये चाहते हो तो I am लगवाओ पहली बात तो क्योंकि इसमें चार ही डोज दी जाती हैं। अब I am में भी तुम्हारे पास दो ऑप्शन है, या तो तुम एक ही साइड पे I am लगाओ, बस एक ही जगह पे I am लगाओ, एक ही इंजेक्शन लगाओ एक बार में, ज़ीरो थर्ड सेवेंथ डे या फिर चौदह से अट्ठाईस दिन के बीच में। इस वक्त इंसान के एक ही एक इंजेक्शन लगा, टोटल चार इंजेक्शन लगे, ठीक। या तो अगर उसको जल्दी है तो हम उसे बोल देंगे ठीक है तो तुम पहली बार में दो इंजेक्शन लगवाओ I am के, पहली बार में दो इंजेक्शन लगवाओ, ठीक। आ, फिर एक सात एक सातवें दिन पे लगवाना और एक और एक इक्कीसवें दिन पे लगवाना। तो पहले दिन दो इंजेक्शन I am के, फिर एक सातवें दिन, एक एक इक्कीसवें दिन। देखें कंफ्यूजिंग बहुत है, मैं खुद मानता हूँ, लेकिन इसे बार बार रिवाइज करने से कोई बहुत बड़ी रॉकेट साइंस भी नहीं है, याद हो जाएगा। I D I M, I D point one M L, I M full vial. I D में क्या बोलेंगे, two two two, two side पे लगाना है, जीरो थ्री और सेवन दिन। I am में पास दो ऑप्शन है, या तो जीरो थ्री सेवन और चौदह से इक्कीस दिन एक एक इंजेक्शन, या फिर पहले दिन दो इंजेक्शन और बाकी दिन एक एक इंजेक्शन, खत्म, ठीक। यही इंपॉर्टेंट है, सबसे इंपॉर्टेंट जो वैक्सीन का शेड्यूल है वो यही है, पोस्ट एक्सपोजर प्रोफाइलैक्सिस के लिए, ठीक। सेकेंड है, हमने कुछ प्रीफॉर्म्ड एंटीबॉडीज भी बनाई हैं जो रेबीज के कुछ एंटीजन होते हैं उनके अगेंस्ट, तो उनको हम लोग बोलते हैं रेबीज इम्यूनोग्लोबुलिन, ठीक। ये पैसिव इम्यूनाइजेशन देती है, सिंपल सी बात है, क्योंकि हम लोग बाहर से बनी हुई एंटीबॉडीज दे रहे हैं तो वो पैसिव इम्यूनाइजेशन देंगी। इसकी दो प्रिपरेशन होती है, एक जो हमने इंसानों में बनाई है ह्यूमन रेबीज इम्यूनोग्लोबुलिन, या फिर एक जो घोड़े में बनाई है इक्वस या इक्वाइन रेबीज इम्यूनोग्लोबुलिन, ठीक। डोज क्या है, अगर हम वो, वो वाली लगा रहे हैं जो इंसानों में आ, हमने बनाई है तो उसकी डोज होगी ट्वेंटी इंटरनेशनल यूनिट, और अगर जो घोड़े में बनाई है उसकी होती है forty international unit पर K G of body weight. जितना इंसान का बॉडी वेट होगा उसी हिसाब से इसकी डोज एडजस्ट होगी। पर के जी ऑफ बॉडी वेट पे इतना लगेगी ह्यूमन वाली और इतना लगेगी घोड़े वाली, ठीक है। अब दो और शेड्यूल है, इसका थोड़ा सा वैक्सीनेशन लंबा है। सेकंड है कि post exposure prophylaxis for individual previously vaccinated. जब इससे पहले पढ़ाया था उसमें इंसानों को वैक्सीन नहीं लगी थी इससे पहले, बट अब उसके एक बार वैक्सीन लग चुकी है, उसे फिर कुत्ते ने काट लिया, ठीक। तो अब क्या करेंगे, बहुत आसान है, यहाँ पर दो तरीके हैं I D I am देने के। अगर हम I D देंगे वन साइड, वन साइड का मतलब है एक ही जगह पे लगाओगे बॉडी में, वन साइड I D देंगे जीरो और थ्री डेज पे खत्म, या फिर वन साइड I am देंगे जीरो या थ्री डेज में खत्म, ठीक है। देखो दोनों का टाइमिंग बिल्कुल सेम है, जीरो थ्री जीरो थ्री। लेकिन अगर वो इंसान कह रहा है कि हम चाहते हैं हमको एक ही बार आना पड़े, बार बार ना आना पड़े, एक ही दिन हमको लगवाना है, तो बोलेंगे ठीक है कोई बात नहीं, तुम चार साइड आईडी लगाओ, मतलब एक बार में चार इंजेक्शन ठुकवाओ, एक बार में चार इंजेक्शन लगवाओ, कहाँ कहाँ पे, left deltoid, right deltoid, thigh पे और सुप्रास्कैपुलर एरिया।
समझ रहे हो? Supra scapular area, left deltoid, right deltoid, thigh और सुप्रा स्कैपुलर एरिया में। लास्ट है प्री एक्सपोजर प्रोफाइलेक्सिस। ये उन लोगों के लिए जैसे जो डॉक्टर्स वगैरह हैं जो कि काम करते हैं, जो कि वेटनरी डॉक्टर्स हैं जिनका डेली एक्सपोजर होता है डॉग्स से, ठीक है, तो उनको बहुत चांसेस रहते हैं कि उनके कुत्ते वगैरह कोई दांत वगैरह लग जाए और उनके रेबीज हो जाए। तो उनके लिए प्री एक्सपोजर मतलब कुत्ते काटने से पहले बचने के लिए हम वैक्सीन जो लगाते हैं उसका क्या होता है शेड्यूल। तो दो शेड्यूल होते हैं हमारे पास, या तो आईडी या तो आईएम। अगर आईडी लगाएँगे तो टू साइट आईडी लगाएँगे, टू साइट मतलब एक बार में दो दो इंजेक्शन, एक जीरो दिन और एक सेवन दिन, मतलब टोटल चार इंजेक्शन। या फिर वन साइड आईएम लगाएँगे, एक बार में एक ही इंजेक्शन, टोटल दो इंजेक्शन, जीरो और सेवेंथ डे। देखिए यहाँ पे भी साइन सेम है, zero seven days, zero seven days, वहां पे भी सेम था, zero three days, zero three days, ठीक। प्री एक्सपोजर में क्या है, टू साइट आईडी लगेगी, वन साइट आईएम लगेगी, लेकिन जो पहले से वैक्सीनेटेड है उनको एक साइट आईडी एक साइट आईएम, ठीक। देखिए ये तो एक्स्ट्रा नॉलेज है, ये आप इसको पहले बाद में याद करें, पहले जो वो याद करें जो बहुत कॉमन है। अगर आपके वैक्सीनेशन लग चुका है तो जीरो तीन जीरो तीन एक एक, ठीक, मतलब जीरो तीन जीरो तीन और एक एक साइड पे। अगर प्री एक्सपोजर में है तो zero seven zero seven ID वाली दो, आईएम वाली एक, ठीक। इसका शेड्यूल याद करना बहुत आसान है, वही बीस चालीस पर के जी ऑफ बॉडी वेट, ठीक। मेन ये था, तो टू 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 और आईएम में चार, जीरो थ्री सेवन चौदह अट्ठाईस, या फिर एक बार में दो फिर एक एक, ठीक। तो ये हमारा खत्म हो गया रेबीज का वैक्सीनेशन। I hope समझ में आया। इसको बार बार याद करने से याद होगा, कम से कम इसको दिन में तीन चार बार देखें तब याद हो जाएगा। बाय।